नमस्कार दोस्तों, करियर विद Ashutosh चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं Ashutosh श्रीवास्तव आपके समक्ष एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूं, जो कि JUNIOR ASSISTANT की JOB PROFILE से संबंधित है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे JUNIOR ASSISTANT को क्या वेतन मिलता है, इसकी पोस्टिंग या ट्रांसफ़र कहाँ होते हैं, इनके कार्य क्या हैं और इनकी प्रमोशन पॉलिसी क्या है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से गुजारिश है, जो लोग चैनल पर नए हैं कृपया चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मेरे को प्राप्त होता रहे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं JUNIOR ASSISTANT की JOB PROFILE के बारे में। दोस्तों, आप सभी लोगों को पता होगा JUNIOR ASSISTANT 2016 का फाइनल रिजल्ट आने वाला है और JUNIOR ASSISTANT 2019 का टाइपिंग का रिजल्ट जारी हो गया है और उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट आने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो आपके मन में उत्सुकता होती होगी कि JUNIOR ASSISTANT के कार्य क्या हैं, इनका प्रमोशन या पॉलिसी क्या है, इनकी पोस्टिंग या ट्रांसफ़र कहाँ हो सकता है, या कितना वेतन इनको मिलेगा और क्या सुख सुविधाएँ इनको मिलती हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में JUNIOR ASSISTANT की JOB PROFILE के बारे में। देखिए, आपके सामने मैंने स्क्रीन पर प्रस्तुत किया है, सबसे पहली स्लाइड है सैलरी की। दोस्तों, सैलरी कितनी होती है आपको मैं जानकारी के लिए बता दूँ कि JUNIOR ASSISTANT हो, चाहे लेखपाल हो, चाहे वीडियो हो, ये जितनी भी वैकेंसीज UPSSSC से कंडक्ट कराई जाती हैं, सबका वेतनमान सेम होता है, सबकी ग्रेड पे सेम होती है, सब एक ही वेतन प्राप्त करते हैं, एक समान वेतन प्राप्त करते हैं। तो चलिए JUNIOR ASSISTANT के बारे में हम लोग देख रहे हैं तो उसके बारे में ही बात करते हैं। देखिए, मैंने सबसे पहले लिखा है लेवल थ्री की पोस्ट है, अर्थात ग्रुप सी की पोस्ट होती है ये। इसकी ग्रेड पे जो होती है वो दो हज़ार होती है। पे स्केल आप देखिए, आपको लिखा है स्लाइड में पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ इसकी पे स्केल होती है। अब ये बताइए ग्रॉस सैलरी क्या है। ग्रॉस सैलरी मतलब समझिए क्या होता है। ग्रॉस सैलरी मतलब टोटल तनख्वाह कितनी आपकी बनेगी। मतलब ग्रॉस सैलरी और नेट सैलरी दो चीज़ें होती हैं। देखिए, नेट सैलरी मतलब ग्रॉस सैलरी में से जो आपका कटौती होती है उसको घटाने के बाद आपको नेट वेतनमान मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो ग्रॉस सैलरी में से कटौती घटाते हैं तो आपको नेट सैलरी प्राप्त होती है। देखिए स्लाइड में मैंने दोनों आपको बताया हुआ है। तो ग्रॉस सैलरी क्या है, पच्चीस हज़ार से लेकर सत्ताईस हज़ार पर मंथ। देखिए दोस्तों, मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ, पच्चीस हज़ार से सत्ताईस हज़ार पर मंथ। इसका मतलब क्या है, देखिए ये दो चीज़ें हैं। दो चीज़ें क्या हैं, ये देखिए आपको पता होगा, जानकारी होगी कि A grade city, B grade city और सी ग्रेड सिटी का क्लासिफिकेशन है गवर्नमेंट जॉब में। बी ग्रेड सिटी में देखिए, बी ग्रेड सिटी में अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपका वेतन जो है पच्चीस हज़ार के आसपास होगा, जिसमें आपका फतेहपुर, मिर्ज़ापुर, वाराणसी, सोनभद्र इत्यादि ज़िले आते हैं। इसी प्रकार अगर आप लखनऊ या इलाहाबाद में पोस्टिंग पाते हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार का वेतनमान बनेगा आपका। ठीक है दोस्तों, तो ये दोनों डिफरेंस मैंने आपको देखिए बता दिया कि आपका क्या अंतर है। ये शहर के अनुसार जो है आपका एच आर ए चेंज होता है, H R A group A, group B और ग्रुप सी सिटी के हिसाब से अलग-अलग होता है। ठीक है दोस्तों, तो ग्रुप बी का मैंने आपको बता दिया, सिटी में अगर आप हैं तो आपको पच्चीस हज़ार वेतन बनेगा और अगर आप जो है ग्रुप ए सिटी में हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार वेतन मिलेगा। यूपी की मैं बात कर रहा हूँ। देखिए उसके बाद देखिए मैंने डिडक्शन दिखाया हुआ है, इक्कीस सौ रुपये का डिडक्शन है। डिडक्शन में आपका क्या है, एनपीएस, एनपीएस मतलब पेंशन, न्यू पेंशन स्कीम है ये दोस्तों। इसके मद में आपका दस परसेंट वेतन कटेगा और नेट सैलरी जो आपकी होगी वो बाईस हज़ार नौ सौ से चौबीस हज़ार नौ सौ होगी। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया। अब ये बाईस हज़ार नौ सौ से चौबीस हज़ार नौ सौ फिर वही मतलब है। देखिए दोस्तों, ये ग्रुप बी के शहर जो हैं फतेहपुर, मिर्ज़ापुर, वाराणसी, सोनभद्र इत्यादि में बाईस हज़ार नौ सौ और चौबीस हज़ार नौ सौ आपके लखनऊ और इलाहाबाद जैसे शहर में। तो ये देखिए दोस्तों, हम लोगों ने इसका सैलरी देख लिया कि इसका क्या वेतन मिलता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद देखिए आपके दिमाग में डाउट आता होगा, नेक्स्ट स्लाइड में मैंने दिखाया है कि हमें पोस्टिंग कहाँ मिलेगी या ट्रांसफ़र हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, क्या होम टाउन में पोस्टिंग मिलेगी। तो हाँ दोस्तों, मैंने लिखा भी है, देखिए होम टाउन में पोस्टिंग मिल जाती है अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो। और अगर मान लीजिए इन केस आपको नहीं भी मिल पाती है होम टाउन में पोस्टिंग, तो आपको जो है दो से तीन साल बाद जो है होम टाउन में ट्रांसफ़र हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसकी पोस्टिंग और ट्रांसफ़र पॉलिसी जो है बहुत ही अच्छी है, तो ज़्यादातर लोग जो है अपने होम टाउन में पोस्टिंग पा जाते हैं। इसके बाद दोस्तों स्लाइड में देखते हैं इनके कार्य क्या हैं। आपको दिख रहा होगा मैंने लिखा है वर्क या कार्य क्या, इनको क्या कार्य करना होता है सिलेक्शन के बाद दोस्तों। तो आपको पता ही होगा दो, दोस्तों कि JUNIOR ASSISTANT में देखिए रिटन एग्जाम के बाद जो है टाइपिंग टेस्ट भी होता है, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग आपको आनी होती है, तो आप पास करनी होती है। तो हिंदी में देखिए आपके पास विकल्प होता है मंगल में करिए या तो कृतदेव में करिए। तो देखिए दोस्तों, आप चाहे मंगल में करिए चाहे कृतदेव में करिए, लेकिन अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको जॉब में जाने के बाद कृतदेव में ही टाइप करना होता है। और बेसिकली JUNIOR ASSISTANT का कार्य जो होता है वो टाइपिंग का काम ही होता है, क्लरिकल वर्क ही होता है। ठीक है दोस्तों, तो क्लरिकल वर्क जो होता है उसमें किस प्रकार का क्लरिकल वर्क होता है थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। मान लीजिए आपको पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट मिल गया, ठीक है दोस्तों, या सचिवालय आपको मिल गया, तो आपको करना क्या होगा, आपको निविदा निकालना होगा, टेंडर बनाना होगा, टाइप करना होगा। ठीक है दोस्तों, सारी जानकारी उसमें फिल करनी होगी। ठीक है, और यही मेन बेसिकली काम कौन करता है, ये JUNIOR ASSISTANT ही करता है, कनिष्ठ सहायक ही करता है। इसके अलावा देखिए आपको मैंने लिखा है टाइपिंग के अलावा मैनेजिंग डाटा, डाटा का रख रखाव करना, मैनेज करना, मैनेजिंग रिकॉर्ड्स, दस्तावेजों का रख रखाव करना, और क्लरिकल वर्क मतलब क्लरिकल काम हमें करना होता है बेसिकली। ठीक है दोस्तों, ये सारे आपके JUNIOR ASSISTANT के कार्य हो गए जो आपको करने होंगे। देखिए दोस्तों, बहुत ज़्यादा वर्कलोड नहीं होता है, अगर आप दिल लगा के कार्य कर देंगे तो तीन से चार घंटे में आपका पूरा काम आपका ख़त्म हो जाता है और बाकी टाइम आप आराम से जो है पढ़ाई कर सकते हैं और पीसीएस और आरओ जैसी परीक्षा को टाइम दे सकते हैं और उसमें सेलेक्ट भी हो सकते हैं। बहुत सारे छात्र होते हैं जो JUNIOR ASSISTANT में, लेखपाल में, बीडीओ में जाने के बाद जो है पीसीएस और आरओ भी बनते हैं। तो वो बनते कैसे हैं? क्यों? क्योंकि वो जॉब के साथ भी पढ़ाई कर लेते हैं। दो से तीन घंटा भी निकाल लेंगे तो आपके लिए पर्याप्त है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे देखते हैं दोस्तों इसकी प्रमोशन पॉलिसी क्या है। इसकी प्रमोशन पॉलिसी दोस्तों देखिए, मैंने लिखा है प्रमोशन इसका बहुत ही अच्छा होता है। और आप देखिए कनिष्ठ सहायक या JUNIOR ASSISTANT का ग्रेड पे मैंने बताया था आपको 2000 ग्रेड पे होता है। इसमें आप पाँच से छः साल बाद आपको जो है प्रमोशन मिल जाता है और आप बन जाते हैं वरिष्ठ सहायक। वरिष्ठ सहायक यानी सीनियर असिस्टेंट, इसका ग्रेड पे हो जाता है अट्ठाईस सौ। ठीक है दोस्तों, जीपी मतलब ग्रेड पे। इसके बाद दोस्तों फिर आपका पाँच से छः साल बाद प्रधान सहायक आप बनते हैं, जिसका ग्रेड पे होता है बयालीस सौ। इसके बाद आपका दोस्तों प्रशासनिक अधिकारी होते हैं विभाग में, जिनका ग्रेड पे होता है छियालीस सौ। फिर आपके वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी, इनका ग्रेड पे होता है अड़तालीस सौ। और फिर आखिरी में सबसे टॉप मोस्ट पोस्ट होती है दोस्तों मुख्य प्रशासनिक अधिकारी की, जिनका जो ग्रेड पे होता है चौवन सौ। दोस्तों देखिए, अगर कोई भी स्टूडेंट जो तेईस चौबीस साल की एज में सेलेक्ट हो जाते हैं तो ये मान के चलिए कि वो कनिष्ठ सहायक से लेकर आराम से आपके प्रशासनिक अधिकारी या वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी तक पहुँच जाते हैं। दोस्तों मुख्य प्रशासनिक अधिकारी देखिए वास्तविकता में मैं आपको बताऊँ तो ये पद जो है JUNIOR ASSISTANT वगैरह जो से चुने जाते हैं छात्र, उनको प्रदान नहीं किया जाता है। वो पोस्ट जो है वो सीधे जो क्या आते हैं UPSSC से या यूपीपीसीएस से जो अधिकारी प्रमोट होकर जाते हैं उन्हीं को प्रदान किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये रही प्रमोशन पॉलिसी के बारे में जानकारी। इसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने एक शब्द लिखा है नीचे, नो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम, मतलब डिपार्टमेंटल कोई एग्ज़ाम नहीं होता है दोस्तों, जिसको आप देख के जो आप प्रमोशन प्राप्त कर सकते हैं। आपको जो है पाँच से छः साल का टाइम जो है इंतज़ार करना पड़ेगा, तभी आपको जो है नेक्स्ट पद पे प्रमोट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आप, आप अगर कोई छात्र तेईस से चौबीस साल में सेलेक्ट हो जाता है तो वो आराम से प्रशासनिक अधिकारी छियालीस सौ ग्रेड पे और वरिष्ठ वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी अड़तालीस सौ ग्रेड पे, पे आराम से पहुँच सकता है। इसके बाद दोस्तों देखिए मैंने लिखा अदर बेनिफिट्स, अर्थात अन्य क्या सुख सुविधाएँ मिलती हैं दोस्तों। मैंने आपको पहले ही बताया तीन से चार घंटे का आपका वर्कलोड होता है, मॉडरेट लेवल का वर्क होता है, मतलब मध्यम श्रेणी का आपको जो है काम करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा आपको हाईली क्वालिफाइड काम नहीं करना पड़ेगा। Further preparation can be started for PCS RO exams. मैंने आपको पहले ही बताया कि आप पीसी और पीसीएस और आरओ के प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया कि आप पीसीएस और आरओ के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। जॉब के साथ भी आप दो से तीन घंटे का समय निकाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखिए, होम टाउन आपको पोस्टिंग मिल जाएगी। इस ये इसके साथ ही क्या है, ये परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, आपका भविष्य उज्जवल है। और आपको देखिए इसमें स्टडी लीव का भी प्रावधान है। स्टडी लीव मतलब आप अगर आप फर्दर तैयारी करना चाहते हैं कंपटीशन की तो आप स्टडी लीव ले सकते हैं, छः महीने की या साल भर आप सैंक्शन करा सकते हैं और इसके बाद आप अच्छे पद पे चुन जा सकते हैं अगर आप तैयारी करना चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये भविष्य आपका क्या है, सिक्योर हो जाएगा अगर आप इस पद, आपको एक पद मिल जाता है। और देखिए ऐसे जो भी छात्र जो JUNIOR ASSISTANT 2016 या JUNIOR ASSISTANT 2019 में बैठे हैं और फाइनल रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत अग्रिम शुभकामनाएं। मैं कामना करता हूं कि आपको एक पद मिले और आप जल्दी से JUNIOR ASSISTANT में ज्वाइन करें और फर्दर भी आप जो है तैयारी करके पीसीएस या आरओ ऐसी नौकरी में भी सेलेक्ट हो पाएँ। बहुत बहुत शुभकामनाएं। Keep practicing for the next exam. Thanking you, signing off.